वेल्कम बाक टू माई चैनल विजु का पार्ट साला मैं नितन आज आज आपको निफ्ट में ओवर कॉन्फिडेंस से आपको किस तरीके से परिशानी हो सकती है उन पे थोड़ा कुछ चीजे आपसे डिस्कुस करना चाहता हूं शाथी साथ मैं आपको बतातूं कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और शाथी साथ बेल आइकन पर प्रेस करें जिससे आपको प्रॉपर अपडेट्स मिलते रहेंगे तो निफ्ट इंट्रेंस एक्जाम में ओवर कॉन्फिडेंस भी होना आपके लिए हानिकारक होता है यह एक चीज़ मैं आपको बहुत क्लियर बताता हूं अगर आपका कॉन्फिडेंस लेबल बहुत ज़ादा है कि मेरा sketching बहुत अच्छा है, मेरा painting बहुत अच्छा है मेरे घर में पहले से निफ्ट इंट्रेंस बैठे हुए है उन्होंने निफ्ट इंट्रेंस एक्जाम क्लियर किया है तो मैं भी कर लूँगा यह मैं भी कर लूँगी तो आपको यह चीज में बतादूं कि आपका सोचना एकदम गलत है ना painting, ना sketching या आपके घर में निफ्ट के इंट्रेंस एक्जाम या फिर निफ्ट के पढ़े हुए बहुत लोगों के उन चीजों से आपका निफ्ट क्लियर नहीं होता है आपके अंदर में कितने confidence label है, उन चीजों का आप अपने आपको चीजों को जज़ करें इसको मैं एक छोटे story के थ्रू बताना चाहता हूँ निफ्ट के entrance exam में overconfidence नहीं होँआ चाहिए आप एक normal रहें, आपके creativity level आपके control में रहें आप किस तरीके से अपने environment पर आपको connect करते हो वह बहुत अच्छा चीज है तो इसमें मैं आपको एक चीज बताता हूँ, एक story के थ्रू एक बर एक हिरन था और उसे अपने खुबसूरत सिंग पर बहुत घवन्ट था और उसमें क्या हुआ कि उसमें एक बर वह बहुत ही अपने चीजों के लिए अपने सिंग के लिए बहुत ही घवन्ट करता था तो वह क्या हुआ कि एक दिन तालाब किनारे पानी पीने गया और क्या हुआ कि वह पानी पी रहा था उसने अपने प्रतिविम, अपने छाया, अपने मिरर इमेज को उसने पस्पानी में देखा और क्या हुआ, कि बहुत खुश हुआ, ओर कॉन्फिडेंस, कि भाई मेरे जैसा खुबसूरत सिंग तो किसी के पास है ही ने, मैं बहुत खुबसूरत हूँ, मैं इस जंगल में बहुत खुबसूरत हूँ तो क्या हुआ, कि उसी समय वहाँ पर कुछ सिकारी आ गये थे और सिकारियों ने उसके उपर जाल फेका और उसे एक चीज़ में बतादों कि साथे साथ उसे अपने प्रतिविम में उसने पैर को भी देखा थे, जो बहुत पतले-पतले थे तो उनसे वह बहुत निरास रहा करता था, कि वह उसके पैर बहुत पतले-पतले हैं वह ढ़ंग से दिखते नहीं हैं च्छोटे-चोटे हैं, तो उसे उसे बहुत लिक्कत होता था तो मैं बता रहा था कि जिस तरह के सब जाल उसने फेका, सिकारियों ने, उसके उपर, तो वो उसमें फस गया, वो भागा, वो बहुत भागा, भागते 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 एक जाके जाड़ी में छूप गया, जब जाड़ी में छूप गया, तो क्या हो, साथ ती साथ उसको, ज जाल उसके सिंग में भी पूरे तरीके से फस चुका था, वह बहुत परिशान, बहुत परिशान है, उसके पास उसने क्या किया, उसने अपने पैरों से अपने पूरी जाल को हटाया, पूरी तरीके से पैर से खीच खीच के पूरी तरीके से हटाया, और फिर उसके बाद वहा से सुरक्षित उस जाल से निकल पाया तो इन चीज़ों से मैं आपको बदाना चाहता हूँ इस lesson इस story से ये आता है कि अपने चीज़ों पर घमन ना करें जो चीज आपके पास है और साथी साथ ये बदाना चाहता हूँ कि जो चीज आपका जो आपके weak points हैं वो strong points होते हैं उनकी respect करना भी आप सीखें और उस चीज़ को इस्तमाल कर रहे हैं आप कि अगर आपको sketching नहीं आता है तो आप फिर भी आप lift के entrance exam क्लियर कर सकते हो because की creativity judge you presence of mind judge you ठीक है तो आप उस पतले-पतले पैर से उस नाजुक चीज़ों से भी रही होना है और हमें lift entrance exam clear करके दिखाना है तो हमारे चैनल पर बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद all the best फिर मिलते हैं दूसरे नए वीडियो के साथ कुछ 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 झाल झाल